नमस्कार मित्रों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel the fire study पर। फ्रेंड्स, जैसा कि आपको पता होगा, हमारे चैनल पर दस हज़ार सब्सक्राइबर पूरे होने वाले होने वाले हैं और ये सब आप ही लोगों का देन है कि आप लोग दस हज़ार सब्सक्राइबर आज किए हैं। एक दिन एक लाख होगा, ऐसे एक मिलियन होगा। तो ऐसे ही अपनी कृपा बनाए रखें और वीडियो को जैसे आप लोग प्यार दे रहे हैं, डेली देख रहे हैं, वैसे ही देखते रहिए। अगर अभी तक जो लोग नए जुड़े हमारे चैनल पर, वो लोग अगर अभी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो अभी चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी को दबा दें, जिससे कि इनको सुबह डेली एक करंट की वीडियो मिलती रहेगी और कोई न्यूज़ अपडेट मिलता रहेगा। चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। और आपकी स्क्रीन पर आज का पहला क्वेश्चन है मित्रों, राष्ट्रीय टेबल टेनिस चैंपियनशिप की मेज़बानी कौन सा राज्य कर रहा है? राष्ट्रीय टेबल टेनिस चैंपियनशिप की मेज़बानी कौन सा राज्य कर रहा है? तो इसका जो सही उत्तर है दोस्तों वो है उड़ीसा। आपका जो टेबल टेनिस चैंपियनशिप होगा वो उड़ीसा के कटक में होगा। आपको पता होगा कि कटक में ही भारतीय चावल अनुसंधान केंद्र है, कटक उड़ीसा में। और ये आपका गेम होगा जवाहरलाल नेहरू स्टेडियम होगा, Jawaharlal Nehru J L N stadium, J L N stadium indoor game है आपका, कटक में होगा ये। इसके बाद चार जनवरी से नौ जनवरी तक आपका चलेगा, चार से नौ जनवरी तक गेम आपका चलेगा। इसकी मेज़बानी जो कर रहा है वो है O S T T A, O S T T A इसका फुल फॉर्म होता है Odisha state table tennis association. और इसमें कुल मिलाकर पाँच सौ खिला पाँच सौ पचास खिलाड़ी हिस्सा लेंगे। और अगर उड़ीसा की यहाँ बात आई है दोस्तों, तो उड़ीसा से रिलेटेड हम लोग कुछ बात कर लेते हैं, जैसा कि हम लोग हर वीडियो में करते आ रहे हैं। और अभी जो आपके एग्ज़ाम्स आने हैं उनमें राजधानी, मुद्रा, मुख्यमंत्री और राज्यपाल, ये सारी चीज़ें पूछी जाती हैं। तो अब उड़ीसा आया तो उड़ीसा के बारे में हम लोग जानते हैं कि उड़ीसा की राजधानी है भुवनेश्वर, उड़ीसा के मुख्यमंत्री हैं नवीन पटनायक और उड़ीसा के राज्यपाल हैं प्रोफेसर गणेशी लाल। और जो ये आपका राष्ट्रीय टेबल टेनिस चैंपियनशिप होगा इसमें कुल मिलाकर 35 टीम और 550 खिलाड़ी होंगे। आपका उड़ीसा के कटक में जवाहरलाल नेहरू स्टेडियम में होगा, जो कि इंडोर स्टेडियम है। इंडोर में क्या होता है दोस्तों, इसमें क्रिकेट नहीं होता है, फुटबॉल नहीं होता है। इंडोर का मतलब होता है इंडोर और आउटडोर होता है। आउटडोर का मतलब होता है जिसमें क्रिकेट, फुटबॉल ये सब हो, और इंडोर का मतलब होता है जिसमें क्रिकेट फुटबॉल ज़्यादा जगह ना ले, कम जगह जो ले उसे इंडोर गेम कहते हैं। तो ये आपका पहला प्रश्न। चलिए बढ़ते हैं दूसरे प्रश्न पे। आज का दूसरा प्रश्न आपके स्क्रीन पर। आज हमने हिंदी और इंग्लिश दोनों में लिया था क्योंकि लोगों को परेशानी हो रही थी सिर्फ हिंदी में, तो इसलिए मैंने इंग्लिश भी लिया है। Ease of doing business index में पहले स्थान पर कौन सा राज्य है? अब पूछा है कि ईज़ ऑफ डूइंग में भारत का स्थान नहीं पूछा गया है, यहाँ पूछा गया है कि भारत का कौन सा राज्य ईज ऑफ डूइंग इंडेक्स में पहले स्थान पर है। तो इसका जो सही उत्तर है वो है Andhra Pradesh. Andhra Pradesh ease of doing business index में भारत में पहले स्थान पर है और दूसरे स्थान पर महाराष्ट्र है, तीसरे पर दिल्ली है।
तो मैंने आपको जो सीरीज़ दिया है सीरियल वाइज लगा है, पहला, दूसरा, तीसरा। पहले आंध्रा है, दूसरा महाराष्ट्र, तीसरा दिल्ली। और इसे कौन जारी किया है, हम बात करते हैं कि जो ease of doing business index है इसके जारी करता A C I, A C I, A C I का फुल फॉर्म होता है Asia competitive institute, Asia competitive institute. और ये जो है ए बी सी मॉडल पर जारी किया गया है, ए बी सी मॉडल पर जारी हुआ है। ए बी सी का मतलब होता है दोस्तों अट्रैक्टिवनेस टू इन्वेस्टर्स, और बी फॉर होता है बिजनेस फ्रेंडली, और सी फॉर होता है कॉम्पिटिटिवनेस पॉलिसीज। अब यहाँ देख-, देखिए बात आया है आंध्र प्रदेश की, तो हम देखते हैं आंध्र प्रदेश की राजधानी क्या है, हैदराबाद है। आंध्र प्रदेश की राजधानी हैदराबाद है। चूँकि 2 जून उन्नीस दो हज़ार चौदह को तेलंगाना अलग हुआ था आंध्र प्रदेश से, और अमरावती इसकी प्रस्तावित राजधानी रखी गई। 10 वर्षों बाद 2024 में आंध्र प्रदेश की राजधानी अमरावती हो जाएगी। आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री सीएम हैं चंद्रबाबू नायडू, जो कि सबसे अमीर मुख्यमंत्री हैं, और यहाँ के गवर्नर हैं ई एस एल नरसिम्हा। आंध्र प्रदेश में 25वां उच्च न्यायालय भारत का खोला गया है और इसके पहले जज होंगे छागड़ी प्रवीण कुमार, सी प्रवीण कुमार। यहाँ से हमें इतनी जानकारी मिलती है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न आपका, हाल ही में विश्व पुस्तक मेला 2019 का उद्घाटन कहाँ किया गया? आपके ऑप्शंस हैं गोवा, मुंबई, नई दिल्ली और महाराष्ट्र। तो इसका जो सही उत्तर है वो फ्रेंड्स है नई दिल्ली में। विश्व पुस्तक मेला का आयोजन नई दिल्ली में किया गया था, वर्ल्ड बुक फेयर, और 5 जनवरी से यह शुरू हुआ था। इसका जो थीम था इस बार वो था दिव्यांगजनों की पठन आवश्यकताएं। चूँकि विश्व ब्रेल दिवस कब मनाया गया था? 4 जनवरी को, तो इसलिए 5 जनवरी से जो शुरू किया गया तो विश्व पुस्तक जो मेला था दिल्ली में लगा था, नई दिल्ली में, इसका थीम था दिव्यांगजनों की पठन आवश्यकताएं। और ये लगता है आपका प्रगति मैदान नई दिल्ली पर ये मेला। इसके पार्टनर था A I R, all India radio. Partner कौन था? ए I R. आप लोग सुनते होंगे ना ए I R. इसका एक और फुल फॉर्म होता है ऑल इंडिया रैंक, लेकिन यहाँ पर ऑल इंडिया रेडियो है। इसका पार्टनरशिप था विश्व पुस्तक मेले का partner A I R. Mahatma Gandhi की 125वीं जयंती आने के नाते यहाँ पर कुछ प्रमुख किताबों का स्टॉल भी लगाया गया, लगाया जाएगा। तो ये था इतनी। अब दिल्ली आए तो दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल, यहाँ के उपराज्यपाल अनिल बैजल हैं। तो यहाँ से इतनी जानकारी मिलती है। चलिए आगे बढ़ते हैं। चौथा प्रश्न आपकी स्क्रीन पर। आज अच्छे अच्छे क्वेश्चन है, क्वेश्चन की सीरीज आप 10 है।
हाल ही में किसे रामनाथ गोयनका एक्सीलेंस इन जर्नलिज्म पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? Who recently got the Ramnath Goenka excellence in journalism award? तो इसका जो सही उत्तर है वो है विजय कुमार को, डॉक्टर विजय कुमार को, एस विजय कुमार को रामनाथ गोयनका एक्सीलेंस इन जर्नलिज्म पुरस्कार से सम्मानित किया गया है और ये पत्रकारिता में ये पुरस्कार इनको मिला है और ये जो है इन्वेस्टिंग रिपोर्ट को तैयार करते हैं। और यस विजय कुमार आपके जो हैं ये आपके हिंदू में जो है एडिटर भी हैं और ये पत्रकार जो उनतीस पत्रकारों को ये पुरस्कार दिया गया है, रामनाथ गोयनका एक्सीलेंस का पुरस्कार उनतीस लोगों को दिया गया है। इसी से आता है आपसे एग्जाम में पूछा पूछा जाता है पुलित्जर, पुलित्जर पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? तो पुलित्जर पुरस्कार जो है पत्रकारिता के क्षेत्र में दिया जाता है। यहाँ से आपका प्रश्न बन सकता था, ये इंपॉर्टेंट था। चलिए आप अगले प्रश्न पे हम लोग आगे बढ़ते हैं। पांचवा प्रश्न आपका, छठे भारतीय महिला जैविक उत्सव का आयोजन कहाँ किया जाएगा? छठे भारतीय महिला जैविक उत्सव का आयोजन कहाँ किया जाएगा? Where will be six Indian women's biological festival be organised? तो ये आपका जो सही उत्तर है वो है चंडीगढ़। बारह जनवरी से चौदह जनवरी ये आयोजन होना है। बारह जनवरी से चौदह जनवरी इसका आयोजन किया जाएगा और इसको आयोजन जो करेंगे महिला एवं बाल विकास मंत्रालय द्वारा, जो कि महिला एवं बाल विकास मंत्री इस समय आपकी मेनका गांधी हैं भारतीय जनता पार्टी से। और इसका उद्देश्य होगा जैविक उत्सव, महिला जैविक उत्सव मनाने का। इसका उद्देश्य है कि भारत के दूरस्थ किसान को प्रोत्साहित करना, भारत के दूरस्थ किसान को प्रोत्साहित करना। चलिए अगले प्रश्न पे आगे चलते हैं। भारतीय बाल कल्याण परिषद आई सी सी डब्ल्यू द्वारा राष्ट्रीय वीरता पुरस्कार के लिए किसे चुना गया है? तो इसको जो चुना गया है वो है बी ऑप्शन आपका वाहेंग वाहेंगवान लमन गाम्बा सिंह। इनको जो है मणिपुर के हैं और तेईस जनवरी को भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इनको जो है राष्ट्रीय वीरता पुरस्कार के लिए चुनेंगे। इनको जो वीरता पुरस्कार दिया जाता है आप लोग जान लीजिए वाहेंगवान लमन गाम्बा को किस लिए पुरस्कार दिया जाए। इन्होंने 16 मई 2018 को अपने भाई को तालाब में से डूबने से बचाया था, इसलिए इनको राष्ट्रीय वीरता पुरस्कार दिया जा रहा है। आई सी सी डब्ल्यू यहाँ पे लिखा हुआ है तो इसका फुल फॉर्म होता है इंडियन चाइल्ड वेलफेयर काउंसिल, भारतीय बाल कल्याण परिषद, इंडियन चाइल्ड वेलफेयर काउंसिल। चलिए आगे बढ़ते हैं।
हाल ही में नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल ने एनजीटी ने किस राज्य सरकार पर 100 करोड़ रुपए का जुर्माना लगाया है? The National Green Tribunal recently imposed a penalty of रुपया hundred crore on which state government? तो आपका जो सही उत्तर है वो है मेघालय सरकार पर। अभी हाल ही में एनजीटी नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल इसकी स्थापना 2010 में हुई थी। इसका हेडक्वार्टर दिल्ली में है। और ये आप ये जान लीजिए 100 करोड़ का जुर्माना एनजीटी ने मेघालय सरकार पर किस लिए लगाया? क्योंकि अवैध कोयला खनन के आरोप में इनके ऊपर आरोप लगा है। सीपीसीबी ने जमा करने को कहा है। Central pollution central board, central pollution control board में इनको जमा करना है पैसा मेघालय सरकार को। और अब बात आई है मेघालय की, तो मेघालय से कुछ जानकारी जान लेते हैं। मेघालय के मुख्यमंत्री हैं कॉनराड संगमा और यहाँ के गवर्नर हैं तथागत राय। तथागत राय, यहाँ से हमें इतनी जानकारी मिलती है। चलिए आगे बढ़ते हैं। हाल ही में किस राज्य सरकार ने केंद्रीय सिंचाई और विद्युत बोर्ड पुरस्कार जीता? सीबीआईपी पुरस्कार किसने जीता? Central irrigation and power board award CBIP किसने जीता है? तो आपका जो सही उत्तर है आंध्र प्रदेश। आंध्र प्रदेश सरकार ने सीबीआईपी पुरस्कार जीता है। और किस क्षेत्र में जीता है? क्योंकि कृषि क्षेत्र में जीता है। पोलावरम सिंचाई परियोजना गोदावरी नदी पर जो बनी है वहाँ से ये किसानों को पानी पहुँचाने में इन्होंने सेंट्रल इरिगेशन पावर बोर्ड का पुरस्कार जीता है आंध्र प्रदेश सरकार ने। चलिए, मैं इसका मुख्यमंत्री राज्यपाल आपको अभी बताया था पहले दूसरे प्रश्न में, आपको याद होगा। इसके मैं पर डे आपको मुख्यमंत्री, राज्यपाल और जहाँ के राज्यपाल नहीं होते वहाँ के उपराज्यपाल और राजधानियाँ बताते चल रहा हूँ, तो आप लोग रिवाइज करते चलिएगा, नहीं तो वीडियो बहुत लंबी बन जाएगी। आज का नौवां प्रश्न, हाल ही में किस मंत्री ने स्वच्छ सर्वेक्षण 2019 का शुभारंभ किया? तो हाल ही में स्वच्छ सर्वेक्षण 2019 का शुभारंभ हरदीप सिंह पुरी ने किया था। हरदीप सिंह हरदीप सिंह पुरी आवास एवं शहरी मामलों के मंत्री हैं, आपकी इंपॉर्टेंट है। आवास एवं शहरी मामलों के मंत्रालय जिनके पास है उनका नाम है हरदीप सिंह पुरी। तो स्वच्छ सर्वेक्षण 2019 का शुभारंभ हरदीप सिंह पुरी ने किया, जो कि आवास एवं शहरी मामलों के मंत्री हैं। नई दिल्ली में चौथा स्वच्छ सर्वेक्षण किया जाएगा। इसमें 4000 से ज़्यादा शहरों को और 40 करोड़ लोगों को शामिल किया जाएगा। 4000 प्लस सिटीज़ होंगी और 40 करोड़ से ज़्यादा लोग इसमें हिस्सा लेंगे। स्वच्छ सर्वेक्षण का चौथा सेशन है 2019 में आरंभ होगा। इसके उद्घाटनकर्ता हरदीप सिंह पुरी, आवास एवं शहरी मामलों के मंत्री। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। आपका दसवां प्रश्न है, भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण एएसआई द्वारा कितने स्मारकों को संरक्षित और राष्ट्रीय महत्व घोषित किया गया है? तो इसका जो सही उत्तर है वो है छः। How many moments how many monuments were preserved and declared by the Archaeological Survey of India ASI. इसका फुल फॉर्म होता है archaeological survey of India. Archaeology मतलब होता है पुरातत्व, पुरातत्व जिसमें बीते हुए बातों का अध्ययन किया जाए, the society and the past things is called archaeological, archaeology. तो इसमें छः जो है भारतीय पुरातत्व विभाग को राष्ट्रीय महत्व के रूप में घोषित किया गया है, जिसमें आपके महाराष्ट्र में 125 वर्ष पुरानी ओल्ड कोर्ट बिल्डिंग है, उड़ीसा में रानीपुर झारिल में मंदिरों का समूह है, आगरा में आगा खां और हाथी खान की हवेली है, राजस्थान में अलवर जिले में नीमरान बावरी है, उत्तराखंड में कोतली में विष्णु मंदिर, पिथौरियागढ़ जिला में। तो इस तरीके से आपके छः महत्वपूर्ण राष्ट्रीय महत्व घोषित किया गया है एएसआई द्वारा, भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण द्वारा। चलिए यहाँ से हमें इतना जानकारी मिलती है। चलिए अब बात करते हैं हम लोग लास्ट क्वेश्चन जो मैंने आपको दिया था उसका सही उत्तर है कि हाल ही में क्रिकेटर सचिन तेंदुलकर के कोच रमाकांत आचरेकर का निधन हो गया, उन्हें द्रोणाचार्य पुरस्कार कब दिया गया था? तो सही उत्तर 1990 में उनको द्रोणाचार्य पुरस्कार भी दिया गया था, जो कि गुरुओं को दिया जाता है। चलिए अगला प्रश्न, भारत में वित्तीय वर्ष का समय कब से कब, कब, कब से कब तक होता है? तो 1 अप्रैल से 31 मार्च तक होता है, ये फाइनेंशियल ईयर होता है 1 अप्रैल से 31 मार्च तक। चलिए आज का है क्वेश्चन ऑफ द डे आपके पास, आपको कमेंट करके बताना है फ्रेंड्स कि आज का जो जो क्वेश्चंस हैं वो क्या है आपके पास, देख रहे होंगे स्क्रीन पर। पहला विश्व ब्रेल दिवस कब मनाया गया, मैंने आपको बताया है, आप कमेंट करके बताइए, और क्यों मनाया जाता है, आपको पूरा अच्छे से लिखना होगा। सेकंड है, पर्वतारोही अरुणिमा सिन्हा में से निम्न में से कौन सा पुरस्कार मिल चुका है? आपके पास ऑप्शंस हैं, आप कमेंट करके बताइए, और कमेंट ऐसा कीजिए जिससे आपके कमेंट कोई और लोग पढ़ें तो उनको अच्छा लगे, उनको और भी जानकारियाँ वहाँ से मिल जाए। आप लोग कर चुके हैं, उम्मीद है आप लोगों को वीडियो पसंद आया होगा, और वीडियो को 100 प्लस लाइक आप लोग पहुँचाइए, 100 प्लस लाइक पहुँचाइए, क्योंकि आप 10,000 सब्सक्राइबर, हमारे 10,000 लोगों का समूह होने वाला है और जल्दी हम लोग 1 लाख का समूह बनाएंगे। तो वीडियो को जितना ज़्यादा हो सके आप लोग शेयर करिए, वीडियो को लाइक कीजिए और अपने यारों दोस्तों, रिश्तेदारों, मित्रों और साथियों को बताइए, सहपाठियों को, क्योंकि करंट अफेयर्स का जो जितना इससे ज़्यादा एक भी प्रश्न आपके 95% मैं आपको करवा दूंगा, पाँच ही परसेंट चांस है जो एग्जाम में बाहर से पूछे जाएंगे। और जितना फैक्ट मैं आपको बताता चल रहा हूँ डेली, आप नोट करते चलिए, करंट अफेयर्स की कॉपी बना लीजिए, अच्छे से नोट करते चलिए। तो चलिए ठीक है फ्रेंड्स, आपसे मिलेंगे अगले वीडियो में हम जनवरी के 7 तारीख के करंट अफेयर के साथ। तब तक के लिए अलविदा, जय हिंद, जय भारत।